गर्मी के दिनों में कभी-कभी हमें सड़क पर पानी दिखाई देता है और उस जगह पर जाने पर पता चलता है कि वहाँ तो पानी है ही नहीं और आगे फिर से सड़क पे पानी दिखाई देने लगता है। और हिरण भी इसी बुलावे में आकर पानी के लिए भागने लगता है, पर वहाँ पानी नहीं होता है। इस घटना को हमारे पुराणों में मृग मरीचिका का नाम दिया है। इस घटना के पीछे प्रकाश के बेसिक सिद्धांत काम करते हैं, जिन्हें आज हम इस बोतल के माध्यम से समझेंगे और ये भी समझेंगे कि लाइट को कर्व पाथ पर कैसे लेकर जा सकते हैं। हम दो बोतल लेते हैं, एक बोतल में बेस से थोड़ा ऊपर एक छोटा सा छेद कर देते हैं। इस छेद पर अंगुली रखते हुए दोनों बोतल में पानी भर लेंगे। जब हम दोनों बोतल से laser लाइट पास करवाते हैं तो बिना छेद वाली बोतल से लाइट हवा में सीधी चली जाती है और इसे हम अगरबत्ती के धुएं से देख भी सकते हैं। लेकिन इस छेद वाली बोतल में बड़े ही जादुई तरीके से हमारी laser लाइट भी पानी के साथ मुड़ जाती है और नीचे गिरने लगती है। जब मैं इस पानी में अपना हाथ डालता हूं तो देखिए मेरे हाथ पर ये laser लाइट अच्छे से दिखाई देती है। तो चलिए अब ये जानते हैं कि आखिर ये ऐसा होता क्यों है। जब मैं इस laser लाइट को थोड़े एंगल में रखकर जलाता हूं तो पानी से हवा में जाते ही लाइट बिल्कुल सीधी नहीं जाके थोड़ी मुड़ जाती है। लाइट के इस फिनोमिना को refraction कहते हैं और इसी के कारण ही पानी से भरे हुए कांच के गिलास में जब मैं अपनी पेंसिल डालता हूं तो मेरी पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है। अब अगर मैं इस laser लाइट को इस पानी से भरी हुई बोतल में बिल्कुल सीधा गिराता हूं तो मेरी लाइट सीधी निकल जाती है। लेकिन अगर मैं लाइट को थोड़ा सा टेढ़ा कर दूं तो आप देखेंगे कि पानी से हवा में जाते समय लाइट थोड़ी मुड़ जाती है। जैसे जैसे मैं अपना एंगल बढ़ाता जाता हूं इसका मुड़ना भी हमें और अच्छे से दिखाई देता है। और अगर मैं और ज़्यादा बढ़ा दूं तो एक एंगल ऐसा आएगा कि लाइट पानी के सरफेस के साथ ही चली जाती है। इस एंगल को critical angle कहते हैं। इस एंगल के बाद और एंगल बढ़ाने पर आप देखिए लाइट वापस पानी में आने लगती है। प्रकाश के इस फिनोमिना को हम Total internal reflection कहते हैं और इसी के कारण ही laser लाइट पानी के साथ साथ नीचे गिरती है। इस Total internal reflection को यूज करके अब हम ये भी समझ सकते हैं कि सड़क पर पानी क्यों दिखाई देता है। गर्मी के दिनों में जमीन के अधिक गर्म होने की वजह से जमीन के पास वाली हवा की डेंसिटी बहुत कम हो जाती है और जमीन से जैसे जैसे ऊपर जाते हैं हवा की डेंसिटी बढ़ जाती है, जिसके कारण सूरज से आने वाली लाइट डेंस मीडियम से रेयर मीडियम में जाते समय मुड़ने लगती है और एक पॉइंट के बाद में लाइट का एंगल critical angle से ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से लाइट जमीन पर गिरने से पहले ही वापस मुड़ जाती है।
और वो लाइट जब हमारी आंखों पर पड़ती है तो हमें आसमान का reflection जमीन पर दिखने लगता है, जिससे हमें लगता है कि वहां पर पानी है। और Total internal reflection को यूज करके हम लाइट को बिना किसी लॉस के कहीं भी भेज सकते हैं। भेजने के लिए एक अलग तरह का तार बनाया जाता है जिसे optical fiber कहते हैं। Optical fiber एक ऐसी पतली तार होती है जिसमें लाइट का उपयोग करके डाटा ट्रांसफर बहुत ही तेजी से किया जाता है। जब इसके एक सिरे पर लाइट गिराई जाए तो Total internal reflection के कारण दूसरे सिरे पर भी हमें लाइट दिखाई देती है। घरों में रखे हुए इस तरीके के सजावट के सामान जिसमें खूब सारे पतले तार के नीचे एक लाइट जलाई जाती है और तार के सभी सिरों पर हमें एक चमकती हुई लाइट दिखाई देती है। यह भी Total internal reflection के कारण ही संभव हो पाता है। ग्लूगन की स्टिक से भी हम Total internal reflection को देख पाते हैं। जब इसके एक सिरे पर मैं लाइट ऑन करता हूं तो दूसरे सिरे पर मैं इस लाइट को आसानी से देख पाता हूं और इसे मैं कितना भी मोड़ दूं मेरी लाइट कम नहीं होती है, क्योंकि यह एक डेंस मीडियम का काम करती है और इसके बाहर की हवा रेयर मीडियम का काम करती है और जिसकी वजह से Total internal reflection हो पाता है। जब हम स्विमिंग करते हैं तो स्विमिंग पूल के अंदर नीचे से ऊपर की ओर देखने पर हमें स्विमिंग पूल का फर्श भी ऊपर की ओर दिखाई देता है और यह भी Total internal reflection का एक अच्छा उदाहरण है। हीरे का चमकीला होने का कारण भी Total internal reflection है। हीरे को कुछ इस तरीके से काटा जाता है कि उस पर गिरने वाली रोशनी का हीरे के अंदर ही बहुत बार Total internal reflection होता है और जिसकी वजह से हीरा हमें चमकता हुआ दिखाई देता है। डेटा ट्रांसफर करने में तो हमने Total internal reflection का यूज किया ही, लेकिन हम बिजली बचाने में भी इसका यूज कर सकते हैं। इसके लिए हमें फिर से एक बोतल चाहिए जिसमें हम पानी भर देंगे और उसमें थोड़ा सा ब्लीचिंग पाउडर भी मिला देंगे जिससे पानी में बैक्टीरिया ना पैदा हो सके। अब इस बोतल को हम अपने कमरे या झोंपड़ी की छत पर कुछ इस तरीके से लगाएंगे कि इसका आधा मुंह सूरज की रोशनी में रहे और आधा मुंह कमरे के अंदर रहे। जब सूरज की रोशनी हमारे इस बोतल पर गिरती है तो सारी की सारी रोशनी Total internal reflection की वजह से पानी में कैद हो जाती है और पूरा कमरा रोशनी से चमकने लगता है और बिना बिजली के हमारा बल्ब जलने लग जाता है और ये करीब 60 वोल्ट जितनी रोशनी दे पाता है। इस बात से ये तो साफ पता चलता है कि विज्ञान की समझ होना हमारे जीवन के लिए कितनी जरूरी है, लेकिन बस हमें एक बात का ध्यान रखना होगा कि इसी विज्ञान को हम कहीं गलत काम में तो नहीं ले रहे हैं। आशा है कि हम इस विज्ञान की समझ को नेक काम में ही लेंगे। धन्यवाद।